दोस्तों, क्या क्रिप्टो मार्केट के क्रैश होने से किसी को फायदा हो सकता है? क्या यूएसडीटी की डीपैगिंग, यानी कि अगर स्टेबल कॉइन्स अपनी वन इस टू वन की पैगिंग लूज कर जाए तो किसी को फायदा हो सकता है? इन सब सवालों का जवाब है हाँ। एक बहुत बड़ी वेल जिसका नाम फायर कैपिटल है, वो तीन बिलियन डॉलर का अपना वॉर चेस्ट यूज करके क्रिप्टो को क्रैश करवाना चाहती है। क्या वो सक्सेसफुल होगी या नहीं, उसके बारे में बात करेंगे। एक ही इंटरेस्टिंग कोरिलेशन चार्ट है जो कुछ दर्शा रहा है इस समय, इसके बारे में बात करेंगे। और साथ ही साथ एज ऑलवेज दस मिनट के अंदर अंदर बहुत सारी इंटरेस्टिंग चीज जो आपका पूरे दिन का सामान्य क्रिप्टो ज्ञान से लेकर ब्रेकिंग न्यूज़ सब चीज़ें कवर करेगा। मेरा नाम है Rohit Sharma, Satoshi Stacker India में आपका स्वागत है दोस्तों। मैं हर रोज देखता हूँ मेरे सेवेंटी परसेंट से ज़्यादा लोग जो हैं दर्शक वो सब्सक्राइब नहीं है, तो फ्री का ज्ञान मत लीजिए दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन दबाइए। फटाफट से शुरू करते हैं without any further ado. Bitcoin का प्राइस टेक्निकल्स पे अगर हम नजर दौड़ाएं डेली टाइम फ्रेम पर, which is आपके सामने दो महीने का ऑलमोस्ट अंतराल है, अगर हम देखें तो बिटकोईन कहीं नहीं गया। पंद्रह हज़ार आठ सौ इसका बॉटम है और सत्रह हज़ार दो सौ इसका टॉप है। उसमें से भी अस्सी परसेंट से ज़्यादा जो कैंडल्स हैं इसने बिताई हैं सोलह हज़ार पाँच सौ और सत्रह हज़ार पाँच सौ के बीच में। एक हज़ार डॉलर की जो टाइम रेंज है for a two months long period is unheard of. वैसे अगर हम देखें तो हमें लगता है वॉलेटिलिटी है, बट बिटकोईन के प्राइस में काफ़ी लंबे समय से ऑलमोस्ट सात नवंबर से टू बी प्रिसाइज जब से एफ टी एक्स का पतन हुआ है, कोई खास वॉलेटिलिटी नहीं है, वॉल्यूम्स नहीं है, ट्रेड नहीं है और रेंज भी नहीं है। तो ये एक परफेक्ट टाइम होता है और ये समय थोड़ा लंबा भी चल सकता है कि जब सब लोग राइट ऑफ कर देते हैं क्रिप्टो को कि यार अब तो कुछ नहीं करना, अब तो कुछ नहीं हो रहा। और अगर आप देखें थोड़ा सा जूम इन करके भी नजर दौड़ाएं तो प्राइस टेक्निकली पंद्रह दिसंबर के बाद तो कहीं गया ही नहीं है। बम थोड़ा सा जंप लेता है, फिर रिजेक्ट होकर नीचे आता है, नीचे जाता है, सपोर्ट से टकरा के ऊपर आ जाता है। बट ये पीरियड अगर आप देखें पिछले एक महीने का पीरियड, तो प्राइस एग्जैक्टली सोलह पाँच सौ से सोलह आठ सौ के बीच में ही है। सो, ये जो है ना, ये एक तरह से बिटकोईन के रेजिलियंस भी दर्शाता है कि बिटकोईन बहुत ज़्यादा क्रैश नहीं हुए। मैं अक्सर आपको बताता रहता हूँ, बड़े-बड़े लोगों का कहना है कि उनको यकीन नहीं होता कि इतनी बड़ी मार्केट वॉलेटिलिटी, इतना बड़ा स्टॉक मार्केट क्रैश, इतनी बड़ी रिसेशन और इतनी बड़ी ग्लोबल सप्लाई मेल्टडाउन के बाद भी बिटकोईन सिर्फ पंद्रह हज़ार तक ही गया है। I know bitcoin प्रेमियों को और इन्वेस्टर्स को ये सुन के अच्छा नहीं लगता, but this is how the hard fact is. Bitcoin के डोमिनेंस पे नज़र दौड़ा लेते हैं। बिटकोईन की डोमिनेंस अपने एक क्रिटिकल रेजिस्टेंस की तरफ जा रही है जो कि चवालीस परसेंट का, इस समय ऑलमोस्ट बयालीस परसेंट पे हम चल रहे हैं। तो बिटकोईन की जो डोमिनेंस है वो भी काफ़ी समय के बाद उठनी शुरू हुई है। इसका मतलब bitcoin is stronger than the altcoin, but that is also a signal कि जब हम उस रेजिस्टेंस से टकराएंगे चवालीस परसेंट की, उसके बाद ऑल्ट कॉइन्स की परफॉर्मेंस शुरू होगी। Altcoins will perform better than bitcoin. नज़र दौड़ाते हैं क्विकली स्टॉक मार्केट पे जो लंबे अंतराल के बाद अब फाइनली खुलने वाली है, क्योंकि लो वॉलेटिलिटी पीरियड था, न्यू ईयर था, वीकेंड था, लंबा वीकेंड था। तो अब जो है ना यहाँ से एक डिसाइसिव वीक शुरू होगा। स्टॉक मार्केट डिसाइड करेगी कि नया साल कैसे शुरू होना है, क्या मार्केट में सकारात्मकता आएगी या नकारात्मकता आएगी। ये बड़ी खबर जो है, जो अबाउट थ्री बिलियन डॉलर की आ, के ड्रामा के ऊपर जो है उसके बारे में मैं आपको थोड़ा सा डिटेल में बताऊंगा। इस पर थोड़ा सा एक बार पॉज लगाते हैं, पहले अपने इस चार्ट की तरफ चलते हैं। जो आपके सामने जो दो चार्ट यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं दोस्तों, जिसपे BTC to WTI लिखा हुआ है, वो है बिटकोईन का प्राइस का कॉरिलेशन टू हमारा जो कच्चा तेल है क्रूड ऑयल के प्राइस पर, जिसको हम ब्रेंट भी कहते हैं। और ऊपर की तरफ जो है वो बिटकोईन का डॉलर डिनोमिनेशन प्राइस है, यानी कि बिटकोईन कितने डॉलर्स का है। अगर आप देखिए trend bitcoin to Brent ratio, crude oil की रेशो, तो जब जब वो क्रूड ऑयल की रेशो बॉटम होती है तब तब बिटकोईन का प्राइस भी बॉटम होता है। <clears throat> और इसको हमने एक सपोर्ट रेजिस्टेंस की पैरेललोग्राम, पैरेलल लाइंस के भीतर दिखाया है, ताकि आपको एग्जैक्टली पता चले कि कितना स्ट्रिक्ट कोरिलेशन है over the period of time. Short term में भी जब ये पीक करता है तो बिटकोईन का प्राइस पीक करता है, जब ये कोरिलेशन बॉटम करता है तो बिटकोईन का प्राइस बॉटम होता है। जैसे आप यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर देख सकते हैं, जब जब W T I to bitcoin peak हुआ है बिटकोईन का प्राइस भी पीक हुआ है। तो अब अगर हम बॉटम्स की तरफ नज़र दौड़ाएं तो 2018 की बियर, बियर रैली में भी, बियर मार्केट में भी ये बॉटम हुआ था, और इस समय भी ये अपनी इस पैरेलल लाइन, इस पैरेलल ट्रेंड लाइन के मुहाने पर टकरा के ऊपर उठा है। सो हम काफ़ी सारे भर भर के जितने भी टेक्निकल इंडिकेशन है वो ये संकेत दे रहे हैं कि बिटकोईन ने अपने बॉटम को टच करके वो जो रिवर्सिंग है वो शायद कहीं ना कहीं शुरू कर दी है, या तो वो रिवर्सिंग नज़दीक है। ये एक इंडिकेशन है कि एटलीस्ट क्रूड ने तो दिखा दिया कि क्रूड बिटकोईन बॉटम कर चुका है और बिटकोईन का प्राइस भी यहाँ से बढ़ेगा। बहरहाल अगर आप OKX पे अकाउंट बनाना चाहते हैं जहाँ पे हमारी बॉट ट्रेडिंग भी है तो आप इस डील का फ़ायदा उठा सकते हैं। इस पर मैं ज़्यादा प्रेस नहीं करूँगा क्योंकि मेरा मानना है सेंट्रलाइज एक्सचेंजेस जो हैं <clears throat> वो काफ़ी ज़्यादा <clears throat> माफ़ कीजिएगा अनसेफ है, तो आपको अपना पैसा ज़्यादा से ज़्यादा वॉलेट्स पे रखना है। अब ये बड़ी खबर को थोड़ा सा फटाफट से अनफोल्ड करते हैं। श्रीमान राम आहलूवालिया, जिन्होंने इस सीरीज ऑफ ट्वीट्स में एलिगेशन लगाई है डीसीजी यानी कि digital currency group which is the parent company of GBTC, इस कंपनी के खिलाफ फायर ट्री कैपिटल ने एक वॉर फील्ड छेड़ दिया है। ये वॉर फील्ड क्या है? ये वॉर फील्ड है और इस वॉर फील्ड की पूरी कॉन्स्पिरेसी ये दर्शाती है कि fire capital, fire tree capital जो है वो अपना पूरा का पूरा वॉर चेस्ट झोंक चुकी है डीसीजी ग्रुप को और जीबीटीसी को कोर्ट के बीच में धकेलने के लिए और साथ ही साथ उनके बिटकोईन को सेल में लगाने के लिए। फायर ट्री कैपिटल का वॉर चेस्ट जो है उनका टोटल थ्री बिलियन डॉलर का एसेट अंडर मैनेजमेंट है, बड़ी कंपनी है। इन्होंने एक फाइलिंग करी है जिसमें इन्होंने बताया गया है, वैसे इनके बैकग्राउंड ऑयल, टबैको और वगैरह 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 में है, बट इन्होंने डीसीजी के खिलाफ सीधे तौर पर मोर्चा खोला है कोर्ट में और बोला है कि डीसीजी लोगों के पैसों का मिसट्रस्ट, मिसयूज कर रही है। मैं आपको बताता हूँ कैसे। वैसे आपको मैं बता दूं, जीबीटीसी ग्रेस्केल बिटकोईन ट्रस्ट जिसके पास 6 लाख से ऊपर बिटकोईन है, सबसे बड़ा बिटकोईन फंड है, उसकी इस समय पेगिंग 48% डिस्काउंट पे चल रही है। यानी कि अगर आपने जीबीटीसी फंड के थ्रू बिटकोईन खरीदे हैं तो आपके 100 रुपये के आज की वैल्यू के बिटकोईन केवल बावन रुपये के हैं। और इन्होंने कहा है <clears throat> कि उन्होंने कंप्लेंट फाइल करी है कि इंफॉर्मेशन राइट्स के अंतर्गत जो लोगों के जीबीटीसी जो कि ट्रस्ट है यूएस में trust is a very reputed item वो उसकी डीपैगिंग कैसे हो सकती है? आज की डेट में जो जीबीटीसी बेच रहे हैं उनको लॉस क्यों हो रहा है? और इसके लिए इन्होंने पूरा मोर्चा खोला है, एफआईआर फाइल करी है। ये बोला गया है कि इन्वेस्टर्स के, टीचर्स के, फायर फाइटर्स के, पुलिस ऑफिसर्स के और सिविल सर्वेंट्स के जिन्होंने जीबीटीसी में इन्वेस्टमेंट करा था, उनके हितों के विपरीत जो है जीबीटीसी काम कर रहा है। अब हम ये मानते हैं कि <clears throat> fire capital जो कि खुद एक कस्टमर फेसिंग कंपनी है, वो एक दूसरी कंपनी के पीछे इतनी बड़ी मोर्चा क्यों खोल के बैठी है? वो उनको क्या पड़ी है जनता के पैसों को प्रोटेक्शन लाने के लिए? अब इसका जो है एक मूलभूत कारण जो बताया जा रहा है इस सीरीज ऑफ ट्वीट में कि फायर कैपिटल की अगर आप, फायर ट्री कैपिटल की अगर आप डिटेलिंग में जाएं तो इन्होंने भारी मात्रा में बिटकॉइन पे और स्टेबल कॉइन्स पे शॉर्ट किया हुआ है। अगर आप शॉर्ट नहीं समझते हैं तो शॉर्ट एक वो परिस्थिति होती है जहां पर आप लीवरेज लेकर, उधार लेकर कहते हैं कि ये आइटम नीचे जाएगी और जितना नीचे जाती है उतना आपको एक्सपोनेंशियली प्रॉफिट होता है। यानी कि अगर सिंपल भाषा में कहें, अगर आप स्टेबल कॉइन पे शॉर्ट हैं, आप यूएसडीटी पे शॉर्ट हैं, <coughs> माफ़ कीजिएगा, तो अगर जी और टेन एक्स लीवरेज पे हैं तो अगर G B T C U S D T दस परसेंट नीचे जाता है तो आपको सौ परसेंट का फ़ायदा होगा। <coughs> जैसा कि आप इस ट्वीट में भी देख सकते हैं, <coughs> माफ़ कीजिएगा, यूएसडी और यूएसडीटी के पैक के ऊपर इन्होंने betting for bank run, bank run का मतलब कि यूएसडीटी जो है वो ख़त्म हो जाएगा, बर्बाद हो जाएगा। इस ज़ीरो पर जाने के लिए कि यूएसडीटी ज़ीरो पे चला जाएगा, इस पे इन्होंने भयंकर लीवरेज ले रखा है। या उल्टे रिवर्स सिनेरियो में कहें तो अगर यूएसडीटी डीपैग नहीं होता है और one is to one dollar पे चलता रहता है तो फायर ट्री कैपिटल को भयंकर लॉस होगा। तो अब जीबीटीसी के इस फंड को फैलाकर, कोर्ट में इनको ले जाकर, इनके 10 बिलियन वर्थ डॉलर के बिटकॉइन को और यूएसडीटी को बिकवा कर ये मार्केट में वो परिस्थिति क्रिएट करना चाहते हैं कि बिटकॉइन भी बहुत तेज़ी से डाउन जाए, यूएसडीटी का पैगिंग भी डाउन जाए। अभी सिंपल सी चीज़ है, किसी को एक अगर आज की डेट में अगर आप बेयर हैं और अगर आपको जीतना है तो आपको कुछ नहीं करना, आपको सिर्फ प्रे करनी है कि जीबीटीसी बंद हो जाए, जीबीटीसी जीरो हो जाए, जीबीटीसी को अपने बिटकॉइन बेचने पड़े। क्योंकि अगर 6 लाख बिटकॉइन बिकेंगे, और बाय the way आपको अच्छे से पता होगा कि बिटकॉइन की supply hardly twenty million, eighteen million है, यानी कि करीब डेढ़, उसमें से अगर 6 लाख बिकते हैं एक साथ तो फिर मार्केट में क्या होगा, बिटकॉइन बहुत नीचे जाएगा, बहुत सारे स्टेबल कॉइन डीपैगिंग हो जाएंगे और फायर ट्री कैपिटल जो है वो जीत जाएगा, उसको भयंकर मुनाफा होगा। इसीलिए ये पब्लिक लिटिगेशन और कानूनी कार्रवाई के थ्रू कोर्ट से कहलवाना चाहते हैं कि जीबीटीसी गलत है और जीबीटीसी पे प्रेशर डालना चाहते हैं कि जीबीटीसी अपने बिटकॉइन बेचना शुरू कर दें। अब आप खुद ही जज हैं अगर फायर ट्री कैपिटल अपने अरमानों में विजयी रहती है तो काफ़ी सारे लोगों को बहुत सारा नुकसान होगा। पर हमारा ऐसे मान के चलना है कि शायद ऐसा नहीं हो, कोशिश ये रहेगी, अरदास ये रहेगी, प्रे ये रहेगी। बट आप बताइए कमेंट में कि आपको क्या लगता है, क्योंकि कल वैसे भी हम पचास डॉलर के विनर को अनाउंस करने वाले हैं और अगर आपकी थीसिस सबसे इंटरेस्टिंग लगी और मैं पढ़ने वाला हूँ तो आप विजयी घोषित हो सकते हैं। और अपना बी यू एस डी एड्रेस डालना मत भूलिएगा, वरना फिर मैं पैसे कैसे ट्रांसफ़र करूँगा। तो आपके पास आखिरी मौका है अगले चौबीस घंटे में मुझे बताइए कि फायर ट्री कैपिटल जो है अपने अरमानों में क्यों सक्षम हो सकती है, और अगर हो सकती है तो उसके क्या कॉन्सिक्वेंसेज होंगे, या अदरवाइज अगर आपको लगता है कि ये सिर्फ एक फंड है, ऐसा कुछ नहीं होगा, तो भी अपनी डिटेल डिटेल में बताइए। बाकी अपना ख्याल रखिए दोस्तों, नए साल की बहुत बहुत शुभकामनाएं। धन्यवाद, जय हिंद।